हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है आल्ट्रबुक भरसस्थ नोड्बुक, तो आज का कोस्न भी है डिफरेंज बेटुएंद अल्ट्र बुक एंड नोड्बुक, आल्ट्रबुक और नोडबुक, तो बात कते हैं पहला पोईंट, आल्ट्राबुक आर ए फैमेली ओफ नोटबुक्स का फैमेली है जो वार्क, माल्टिमीडिया या एंटर्टेन्मेंट पार्पर्स के लिए डिजाइन किया गया है और नोटबुक्स आर एंट क्लास ओफ पोर्टेबल लैप्टोप कम्प्यूटर्स विद ए रिलेटिबली स्लीम प्रोफाइल बाट विद आनकॉम्प्रोमिसिंग पार्फोमेंस यानि नोटबुक एक पोर्टेबल लैप्टोप कम्प्यूटर की क्लास है जिसमें रिलेटिब than normal notebooks यानि ultrabooks की design normal notebooks से अधिक चिकना, पतला और हलका होते हैं और notebooks boast a slim form factor but are not as portable as ultrabooks यानि notebook एक slim form factor की दाबा करते हैं लेकिन यह ultrabook जैसा portable नहीं है उसके बाद अगला point ultrabooks weight less than 3 pounds and major number more than 0.71 inches in thickness यानि ultra books की जो weight है वो 3 pounds से कम है और उसकी जो thickness है वो major करने पर 0.71 inches से ज़्यादा होता है और notebooks weight around 4 to 5 pounds and major around 1 inch in thickness और notebook की जो weight है वो लगभख 4 से 5 pounds है और उसकी thickness measure करने पर लगभख 1 inches है उसके बाद आगला point, ultra books are powerful machines with screen size number more than 14 inches यानि ultra books एक powerful machine है जिसका screen size number 14 inches से ज़्यादा होता है और notebooks come in a variety of screen size options usually number more than 15 inches और notebook की विविन screen size option है लेकिन आमतर पर जो number रहती है वो 15 inches से ज़्यादा होता है तो एथा कूछ difference between ultra books and notebook तो दोस्तो आज के लिए बास इतना ही मिलते है निक्स्ट फूडियो में और विडियो अच्छे लगे तो विडियो को like share और चैनल को subscribe करना झाल की लेडियो में आमतर की लेडियो में पहला है